Dharmpal tour channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, फिर से एक नए video के साथ में मैं हाजिर हूं और आप इस video में देख रहे हैं कि मैदा 10 केजी का मैं घोड़ाई किया हूं और ये 10 किलो मैदा घोरने के लिए हमें 10 से 12 लीटर पानी की ज़रूरत पड़ता है। तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं जो इस तरीक़ा से हम मिलाते हैं। 20 लीटर बाल्टी का है, दो बाल्टी है मेरे पास, उस दोनों बाल्टी में हम मिक्स करते हैं। बढ़िया से अच्छी तरीक़ा से पहले हाथ से मिला लें, जो भी इसकी गुठली वगैरह होती है इसको बिल्कुल से तोड़ दें। तोड़ने के बाद स्वाद अनुसार नमक डालें। आप जिसका खाना चाहते हैं, जिस प्रकार से बनाना चाहते हैं पापड़, किस तरीक़ा के आपको पापड़ खाना है, किस तरीक़ा के आपको वैरायटी बनाना है, वो सारी video में आपको देखने को मिलेगी। इस तरीक़ा से सबसे पहले आप मैदा को चारों तरफ मिलाने के बाद बाल्टी से इस बाल्टी से इस बाल्टी, इस बाल्टी से इस बाल्टी, जब आप कर लेते हैं, करने के बाद आपको सारी जो मैदा की जो घोड़ाई होता है वो बहुत अच्छी तरीक़ा से मिक्स हो जाता है और हमें ये पता लग जाता है कि कोई मैदा इसमें मोटा तो नहीं है। और इस video में यही दिखाया गया है कि आगे जब आप पूरी video देखेंगे तो अजवाइन वगैरह की हम इसमें मिला करके हम पापड़ बनाते हैं। स्वाद अनुसार इसमें नमक डालें और कुछ भी सोडा वगैरह फूलने के लिए न डालें ताकि जो है हमारी फिर इस तरीक़ा से जो है हम चूल्हा को सेट करेंगे। आप देख रहे हैं जो मेरे सामने आप video में देख रहे हैं, ये एल्युमिनियम का परात है और इस परात को इस पे हम इस चूल्हे के स्टैंड पे डाल करके चारों तरफ से हवा न लगे उसका कंप्रोमाइज़ करके और इसमें हम पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद दोस्तों क्या होता है, जब ये हमारी पानी गर्म हो जाता है तब जो है हम इस पापड़ को बनाने की जो है काम चालू कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं इस video के माध्यम से कि किस प्रकार से पानी जो है खौल रहा है और इसमें अजवाइन का जो है हम मिला करके मैदा में जितना आपको अजवाइन का बनाना है या किसी चीज़ का बनाना है उस हिसाब से आप बना बना के ऐसे स्टोर कर ले। जैसे कि आप इसमें देख रहे हैं कि ये बिल्कुल ही स्ट्रॉन्ग हो चुका है। अब इसको क्या करेंगे, हम छतों पे जो है इस तरीक़ा से सुखाते हैं। इस छत पे जो आप देख रहे हैं सारी वैरायटी की पापड़ें हम बनाते हैं, जो जैसा मांगते हैं उस हिसाब से हम बनाते हैं। और आप देख रहे हैं ये इस टाट में जो है सिर्फ अजवाइन का पापड़ है, 200-400 पीस अजवाइन का बना लिए, बाकी और तरह का वैरायटी का भी बनाते हैं।
हमारी video अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, बेल आइकन घंटी दबा लीजिए। जितने भी हमारी माताएं बहनें video देख रहे हैं तो video को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन दबा लीजिएगा ऑल, ताकि जो भी मैं video अपलोड करूं सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो देख रहे हैं इस तरीक़ा से एक लाइन जो है चौदह से पंद्रह पापड़ों का लाइन होता है, ताकि काउंटिंग में भी हमारी गिनती आता है कि हमने कितना आज प्रोडक्ट तैयार किया हूँ। क्योंकि लड़के सात आठ लड़के हैं जिसको हम सबको रोज़गार देते हैं, भैया दो सौ तुम लो, अढ़ाई सौ तुम लो, तीन सौ तुम लो। अगर तीन सौ पापड़ अगर सेलिंग कर लेते हैं तो उनकी दिहाड़ी अच्छी खासी कमाई हो जाता है। और जो अगर हम पापड़ बना रहे हैं तो इसमें दस के जी में लमसम लमसम दो हज़ार से ऊपर समथिंग हम पापड़ को जो है तैयार करते हैं। एक पापड़ की अगर बात करें तो मैदा सब वगैरह मिलाने के बाद जो है हमारा कीमत एक पापड़ का जो है अढ़ाई से तीन रुपये पड़ जाता है। मार्केट में अच्छी खासी जो है चार रुपये, पाँच रुपये, छः रुपये जैसा कस्टमर आपको मिल जाए उस तरीक़ा से आप बेच सकते हैं। आप इस video में देख रहे हैं कि जो छत पे जितने भी टोकरियां हैं सब सूख करके अब तैयार हो गया है। और सूखने के बाद इसको क्या करते हैं, इस टोकरियों में डाल करके ले जाते हैं। कई बार टोकरी फुल हो जाता है तो हम एक टाट की एक बना हुआ है टोकरी टाइप का, उसमें भी जो है हम भर के नीचे ले जाते हैं। ले जाने के बाद जो है इसको हम फ्राई करते हैं। तो आगे video में और कुछ देखने को मिलेगी, channel पे बने रहें। जब हमारा पापड़ तैयार हो जाता है पूरा बढ़िया से फ्राई उराई करने के बाद एक चाट मसाला आता है, उस मसाला को छिड़काव करके पापड़ों के ऊपर में आप बड़े मज़े से खा सकते हैं। सारे पापड़ों से जो है एकदम परफेक्ट ये पापड़ का टेस्ट लगता है और इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं है। कोई भी अगर बिजनेस भी करना चाहते हैं तो पाँच से सात हज़ार में ये बिजनेस आराम से चालू हो जाता है। और इस तरीक़ा से आप देख रहे हैं मेरे सामने टोकरी में सूख गया है और इस टा, इस टाइप का जो है टाट होता है, आप देख रहे हैं, जो हम सुखाने में इस्तेमाल करते हैं। अब यहाँ में बन गया है, इसको जो है धीरे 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 डालते जाएंगे, पूरी छतों हम भर जाता है। इस तरीक़ा से टाट का बना हुआ आता है जो मार्केट में आराम से मिल जाता है, जहाँ बांस बल्ली की दुकान होती है वहाँ आराम से मिल जाता है। और आप ये देख रहे हैं इस टोकरी को, इसी टोकरी में हम सूखने के बाद जो है हम फुल हाउस फुल कर देते हैं, इसको भर देते हैं।
भरने के बाद दोस्तों इसमें क्या होता है कि सूखा हुआ है तो इसमें हवा वगैरह जब लगता है तो थोड़ी नरम हो जाता है। तो इसलिए ज़्यादातर सावधानी इसलिए बरतनी होती है कि पन्नी के अंदर में ही कवर करके रखें पापड़ों को। जब हमारा पापड़ फ्राई होकर के तैयार हो जाता है तो सेलरों को द्वारा जो है इसमें हम काउंटिंग करके दे देते हैं। कोई भी बंदा जो है जाता है बिक्री करने तो अच्छी खासी कमा के चले आते हैं। इस तरीक़ा से पापड़ को हम फ्राई करते हैं। आप देख रहे हैं, पहली बार डालें, एक बार पलटे, दूसरी बार में जो है पूरा बढ़िया से जो है चारों तरफ जो है फैला देते हैं। देख रहे हैं जिस तरीक़ा से फैला रहे हैं तो सारे पापड़ जो है बहुत अच्छी तरीक़ा से फैल जाता है। और इसमें सोडा वगैरह बिल्कुल ही इस्तेमाल ना करें, चाहे जो भी आप बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं तो आराम से आप कर सकते हैं। कम लागत में बहुत भारी इनकम हो सकती है। और करके देखिए, इसमें हमारे घर में जो है आठ दस टोकरी है, कई टोकरी फुल हो गया है, कई जो सेलर है वो चला गया है काउंटिंग करके, कुछ और बचा है दो बंदे तीन बंदे, उसको भी हम फ्राई करके इस तरीक़ा से काउंटिंग करके हम दे देते हैं, वो टोकरी में भर करके और ले जाते हैं। तो इस तरीक़ा से आप देख रहे हैं काउंटिंग पे जो है पाँच पाँच पीस चार चार पीस करके हम काउंटिंग इसको दे रहे हैं, क्योंकि ये भी बिक्री करने जाएंगे, क्योंकि हम दस आदमी को कम से कम हम रोज़गार हम दिए हुए हैं। डेली का हमारा जो है ये बंधा हुआ है। video कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं फिर अगले video में।